Hello friend, C G P S C HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, शिक्षक और सहायक शिक्षक दोनों का कंबाइंड क्लासेस हमारे द्वारा करवाई जा रही है। ये आपके छात्र और अधीक्षक के लिए भी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ ये सी जी टेट के लिए भी ये क्लास उतना ही बेनिफिट है जितना शिक्षक सहायक शिक्षक, क्योंकि आप सभी को पता है मैं सिलेबस आपको पहले ही क्लास में बता दिया था कि सभी में कॉमन सिलेबस है, ठीक है। तो चलिएगा, आ, दो दिन क्लास नहीं हो पाई थी हेल्थ इशू के कारण, जो आप लोग को मैंने सूचना दे दिया था व्हाट्सएप के थ्रू। और चलिएगा, जो क्लास नंबर तीसरा हुआ था और चौथा हुआ था, इन दोनों में जितना भी हम लोग ने थ्योरी किए थे, ठीक है, अभी तक आप चार क्लास हो चुके हैं हिंदी और हिंदी शिक्षण शास्त्र के पैडागॉजी के, तो वो नहीं देखे तो आप जाइए प्लेलिस्ट में, अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है हिंदी एंड पैडागॉजी करके, तो उससे क्लास को देख लीजिएगा, ठीक है। और चलिए आज क्वेश्चन करेंगे, तो एक बार आप लोग जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ और हमें भी मज़ा आए, आपको भी मज़ा आए, और आगे नेक्स्ट क्लास लाने में भी हम लोग को उतना ही उत्साह रहे कि ज़्यादा बच्चे जुड़ रहे हैं अभी करके। और डेली नाइन पी एम में ये क्लास हो रही है, ठीक। तो चलिएगा, इसको शेयर कर दीजिए एक बार अपनी स्टेटस में, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। तब तक आप लोग को बताना चाहूँगा, जिन लोग नए अगर यूट्यूब में देख रहे होंगे तो हमारे द्वारा शिक्षक भर्ती 2024 की तैयारी बहुत शानदार तरीके से करवाई जा रही है, जैसा 2023 में करवाए थे। 200 प्लस हम लोग का चयन हुआ था, जो आप लोग ने देखा ही होगा, ठीक है। और ये फीस अभी भी हम लोग ने नहीं बढ़ाया है, ठीक है। तो देख लीजिए, केवल रजिस्ट्रेशन फीस है, उसके अनलिमिटेड आपको जब तक पेपर नहीं होगा तब तक बैच चलेगा, ऐसा हमारा बैच रहता है। हमको भी रिजल्ट चाहिए तो सिक्स नाइन्टी नाइन सहायक शिक्षक का, शिक्षक का सेवन नाइन्टी नाइन, दोनों बैच बारह नाइन्टी नाइन। कोशिश किया करें बारह नाइन्टी नाइन वाला बैच लेने का, ताकि अल्टरनेट आपका कंटिन्यू दो, दोनों दिन टेस्ट होते रहे, ठीक है। ये हमारा नंबर है, जल्दी शेयर कीजिए, फिर क्लास स्टार्ट करना है, क्वेश्चन करना है। पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ, और आस के आसपास जितने लोग भी होंगे सभी को जोड़ दीजिएगा जल्दी से जल्दी, ताकि उन लोग भी तैयारी स्टार्ट कर पाएँ। बार बार पछतावे से बेहतर इस बार जी जान लगा के तैयारी कर लीजिए, आप समय वेस्ट मत कीजिएगा, ठीक है। चलिए, स्क्रीन पे एक पहला क्वेश्चन लग चुका है। ये सारे वही क्वेश्चन है जो व्यापम लेवल के इंपॉर्टेंट है, जितने हमारे प्रैक्टिस सेट में डाला गया है। और जो शिक्षक, सहायक शिक्षक और छात्रावास अधीक्षक के लिए इंपॉर्टेंट, छत्तीस लेवल के व्यापम के लिए जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं क्वेश्चनों को हम लोग कराते हैं, ठीक है। इसीलिए आपको हमारा बैच जरूर ज्वाइन करना है। आप कहीं भी पेड कोर्स लिए हैं तो पेड कोर्स को चेक कर लीजिए, आप जो पढ़ रहे हो वो आपके लेवल का है कि नहीं, उससे आपका रैंक रिजल्ट टॉपर लिस्ट में नाम आ रहा है कि नहीं, ठीक है। चलेगा, पहला क्वेश्चन है मूर्धन्य व्यंजन क्या है, तो आपको मैं इसको पूरा समझाया था, ठीक है। पांच वर्ग में बांटे हुए थे हम लोग, क ख ग घ करके, ठीक है, पूरा डिटेल पढ़ाया। तो जल्दी जल्दी बता दीजिए मूर्धन्य व्यंजन क्या है। नीचे देखिए लाइव चैट का ऑप्शन है, नीचे लाइव चैट का ऑप्शन है, उसमें करेंगे, कमेंट में नहीं करना रहता। लाइव चैट ऑन कर लीजिए, उसमें आप आंसर देते जाइएगा। जल्दी जल्दी करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन आज करेंगे, दो तीन दिन क्लास नहीं हो पाया तो उसको कवर करना है। चलिएगा, तो मूर्धन्य व्यंजन क्या होता है, तो जो मसूड़ों को टच करके जीभ जब निकलता है तो क्या हो जाएगा, टा टा बोल के देखिएगा, ठीक है। जस्ट दांत से ऊपर वालों को टच करता है उसको बोलते हैं मूर्धन्य। आपको मैं याद करने का ट्रिक भी बताया था, पहले कंठ, ठीक है, फिर तालव्य, फिर मूर्धन्य, फिर दंत, फिर ओष्ठ, लाइन से था, ठीक है, कचप टप वाला, ठीक है।
ठीक, कचट टप, ठीक, इसको देख लीजिएगा, चलेगा। आगे देखते हैं, एक सेकंड ना, पहला क्वेश्चन हो गया, दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। समूहवाचक संज्ञा क्या है? मैंने बताया था आपको, वो सारे क्वेश्चन कराऊंगा जितना थ्योरी पढ़ाया हूँ, ताकि आपको पता चल पाए कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं व्यापम लेवल पे। तो चलिए अगला क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, समूहवाचक संज्ञा कौन सा है? बुढ़ापा, कक्षा, साकेत, ऊन। तो आपको समूह के बारे में बताना है, तो कौन सा बता रहे हैं? जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे, फास्ट करेंगे, सभी लेवल के क्वेश्चन है। तो देखिएगा, ये तो आपको पढ़ते ही समझ में आ रहा है कि समूह कौन सा है, तो बुढ़ापा तो नहीं है, ठीक है, साकेत भी नहीं, ऊन भी नहीं, समूह क्या कक्षा है। कक्षा एक समूह को दर्शाता है, पूरे क्लास के जितने भी बच्चे हैं उसको कक्षा, तो समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा ऑप्शन नंबर बी कक्षा, ठीक है। चलेगा अगला क्वेश्चन है तीसरा, परिमाणवाचक विशेषण। तो परिमाणवाचक विशेषण क्या है? पाँच किलो, छोटा, पापी, चौथा। तो जल्दी बताइए परिणामवाचक विशेषण क्या है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, सब लेवल के क्वेश्चन करेंगे। बाकी टेस्ट बैच में तो आप लोग कवर कर ही रहे हैं। आज हिंदी का सातवां टेस्ट का रिजल्ट भी आ गया है और नया सब्जेक्ट स्टार्ट भी हो रहा है, बाल विकास स्टार्ट हो रहा है सहायक शिक्षक में, और शिक्षक बैच में इंग्लिश चल रहा है। इंग्लिश की भी क्लास होगी, हो सकता है कल हो जाए इंग्लिश की क्लास, कल से भी शुरू करेंगे। अल्टरनेट चलेगा, हिंदी इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश दोनों क्लास कवर करेंगे, फिर अगला सब्जेक्ट, ठीक है। जल्दी बताएंगे ऑप्शन नंबर ए, हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए परिमाणवाचक विशेषण। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे, संख्यावाचक विशेषण है। अब संख्यावाचक बताइएगा, अनेक, तीन, बहुत सारे, फीका। तो संख्यावाचक कौन सा है? बहुत सरल क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करेंगे इसको। तो आपको पढ़ के ही समझ में आ रहा है संख्या, तो संख्या ही दिख रहा है तीन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी तीन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांचवा, अधिकरण की विभक्ति क्या है? सारे क्वेश्चन व्यापम लेवल पर, सीजी टेट लेवल पे, शिक्षक भर्ती लेवल के है ना, तो ध्यान दीजिएगा, अंतिम तक बने रहिएगा। अधिकरण की विभक्ति क्या है? तो आपको मैं याद करने के लिए बोला था के लिए, से, ने, पर, आपको बोला था ना एकदम जैसे पहाड़ा पढ़ते हैं ना बच्चे लोग, दो एकम दो, दो चार, वैसे याद कर लेना बोल के, कर्ता ने कर्म को करण से, संविधान के लिए, अधिकरण में मौपा, ठीक। तो बताइए जल्दी अधिकरण क्या है? तो मे मौपा आता है ना, पर, मे मौ पर, तो ये हो गया ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण का क्या है विभक्ति पर। क्वेश्चन कैसे बनते हैं? इसी प्रकार बनते हैं ना, ध्यान दीजिएगा। चलिए संप्रदान की विभक्ति क्या है? के लिए, का, पर, ए। जल्दी पढ़ के बाद देखिए, मन में पढ़िए जल्दी, उसके आंसर बताइए। पढ़िए, कर्ता ने कर्म को करण से, जल्दी पढ़िए। संप्रदान के लिए, अपादान, मे मपा, अधिकरण, ठीक है चलेगा। तो इसका क्या हो जाएगा? संप्रदान के लिए होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, ठीक है। तो छठवां क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, और काउंट करते जाइएगा ना, अरे थोड़ा सा भग जा रहा है, काउंट करते जाइएगा कितना आपके सही हो रहे हैं, ठीक है। लास्ट में बताइएगा कितना आपके सही हुए, आप लोग बताते नहीं हो, क्लास को शेयर भी नहीं करते हो। जितने लोग का रजिस्ट्रेशन है सबका नंबर सेव, सबका स्टेटस यहाँ दिखता है। आज ही मैं बोला था रिजल्ट डाला तो उसको शेयर कीजिए करके, दो चार बच्चे लोग का ही दिखता है, आप लोग शेयर क्यों नहीं करते हो? जितने ज़्यादा जुड़ेंगे उतना आपका ही बेनिफिट है, जितने ज़्यादा लोग रहेंगे उतना ज़्यादा हम लोग क्लास देने के लिए भी थोड़ा सा उत्साहित होंगे, नहीं तो बस टेस्ट चलेगा फिर आपका।
चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सातवां, कक्षा में बहुत से बच्चे थे, इसमें विशेषण का कौन सा भेद है? इसको पढ़िए वाक्य को, विशेषण कौन सा भेद बताइए। समुदायवाचक विशेषण है क्या इसमें, निश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्यावाचक, परिमाणवाचक। तो जल्दी से बताइए कौन सा विशेषण का प्रयोग इसमें हुआ है, जल्दी बताएंगे। कक्षा में बहुत से बच्चे थे, तो बिल्कुल सही जवाब अनिश्चित है। देखिएगा बहुत से बोल रहा है ना, कोई कंफर्म नहीं कितने बच्चे थे, दस बीस तीस, बहुत से बोले मतलब अनिश्चित संख्यावाचक आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां, आलस्य शब्द का विशेषण है। आलस का आलसी, आल, अलसी, आलस, आलसीपन। तो बताना है आलस्य शब्द का विशेषण है क्या है बताइए। ऐसे ही क्वेश्चन आता है और आदमी का हालत खराब हो जाता है, प्रैक्टिस नहीं किए रहते तो। आलस्य का, आलस्य का विशेषण क्या होता है? आलसी बोलते हैं ना, वो बहुत आलसी बच्चा है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलेगा, लाइव चैट में ही आप लोग कमेंट करते जाइए। सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? छः, चार, तीन, दो। मैं पूरा आपको एक एक तो याद करवाऊँ, थ्योरी क्लास देखे होंगे, नहीं देखे होंगे आज क्लास के बाद एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा सभी क्लास को। तो सर्वनाम के कितने भेद हैं? तो ऑप्शन नंबर ए छः, ठीक है, चलेगा। निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? क्वेश्चन नंबर दसवां का आंसर दीजिए। दस और ए बी सी ऐसे लिखा करें ना कमेंट में, दस ए दस बी, तब पता चलता है क्या बता रहे हो, कहाँ पहुँचे हो। निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? निपट, खर्चा, चुपचाप, मात्र। इसमें विशेषण कौन सा है जल्दी बताएंगे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निकट, नि, निपट, निपट, निपट क्या बोलता है ना, तो ये विशेषण शब्द में आता है निपट, ध्यान दीजिएगा इसको ना, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा अलग सा हट के क्वेश्चन है। तो निपट क्या विशेषण। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह करेंगे। निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? निश्चय फिक्स, क्या, कुछ, यह, कौन। तो कौन से इसमें से सर्वनाम है जो निश्चयवाचक का बोध करा रहा है? चलिए जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे। और मैं बार बार बोल रहा हूँ, आपके आसपास जितने लोग भी होंगे शिक्षक सहायक शिक्षक की तैयारी वाले, उनको जोड़वा दीजिएगा। पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ। और जितने लोग भी डेमो ले लिए हैं अभी तक सो डिसाइड नहीं कर पाए जुड़ने का, तो स्टेटस में देख रहे होंगे, क्लास देख रहे होंगे, तो जरूर जुड़ जाइए। मैं बार बोल रहा हूँ, थ्योरी पढ़ने और यूट्यूब बस से नहीं होगा, आपको डेली प्रैक्टिस करना पड़ेगा, रिजल्ट देखना होगा, क्या कमी है क्या बेसी है, आकलन करना होगा, जो हमारे बैच में आपका बेहतरीन रणनीति के साथ तैयारी करवा रहे हैं, ठीक है। और जब तक पेपर नहीं होगा तब तक चलेगा, अभी तो पहला चरण ही चल रहा है उसमें। चलिए बताइएगा निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो कौन सा है? यह, ठीक है, यह बोल के बोलते हैं यह मेरा है, यह उसका है, तो निश्चित हो जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे।
बाल का स्त्रीलिंग क्या है? बाल का स्त्रीलिंग, ये बाल है, ठीक है, बाल का स्त्रीलिंग क्या होगा? बालिका, बाला, बाली, बालिका। जल्दी बताएंगे, स्त्रीलिंग बताना है बाल शब्द का। कमेंट करेंगे नीचे और क्लास को लाइक जरूर किया करें, और जिन लोग भी सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जो भी अपडेट हो, क्लास हो, सभी चीज़ आपको सही समय पर सटीक रूप से मिल जाए। चलिएगा, तो बाल का स्त्रीलिंग होता है बाला, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बहुत लोग गलत किए हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। बाल का स्त्रीलिंग बालिका कई लोग लगा देते हैं या बाली लगा देते हैं, ये नहीं होता, बाला होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह, कवित्री का पुल्लिंग क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछता है। लेखक, कवित्र, कवि, लेख, लेख, लेखका, पुल्लिंग बताना आपको, कवित्री का पुल्लिंग। क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा। कवित्री का पुल्लिंग क्या होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, कवि का स्त्रीलिंग पूछा जाता है। कवित्री देख लीजिए, ऐसे ही लिखते हैं, मात्रा में गड़बड़ कर देते हैं, बड़ी मात्रा छोटी मात्रा, तो उसमें कंफ्यूजन होता है। ये यहाँ से उल्टा पूछा जाता है, कवि का स्त्रीलिंग पूछा जाता है कवित्री, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। साहू का स्त्रीलिंग क्या है? साधु, सॉरी, साधु का स्त्रीलिंग क्या है ना? साध्वी, साधु, साध्वी, साधुनी। तो बताना है आपको क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर जल्दी कमेंट कीजिएगा। साधु का स्त्रीलिंग क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साध्वी। याद रखेंगे साधु का स्त्रीलिंग क्या होता है? साध्वी होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? कवि का स्त्रीलिंग, मैं बोला था ना ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, व्यापम का फेवरेट है। देखिए आगे है कवि, कवित्री, कवयित्री, कवित्री। चलिए तो अभी कितने लोग को याद है, अभी देख के आया क्वेश्चन, कौन सा वाला सही है बताइए। मात्रा में गलती होता है, इसको अच्छे से करिएगा, लिख के रख लीजिएगा और नोट्स बनाते जाइएगा को जो थ्योरी क्लास हो रहा है उसका। कल फिर थ्योरी क्लास करेंगे, कल हिंदी का थ्योरी करेंगे या फिर इंग्लिश से स्टार्ट हो सकता है, कल इंग्लिश का थ्योरी होगा। और थोड़ा सा देखेंगे, कोशिश करेंगे दो क्लास भी करने का कोशिश करेंगे आगे। अगर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हो, अच्छा रिस्पांस मिलता है, बैच से ज़्यादा लोगों को जोड़ोगे तो एक दिन में दो दो क्लास करेंगे। अभी तो एक ही क्लास हो रहा है, एक दिन में दो क्लास कर देंगे, एक हिंदी का एक इंग्लिश का, ताकि जल्दी जल्दी सिलेबस कंप्लीट हो, ठीक है। तो इसके लिए आपको आज सभी लोग स्टेटस में इसको लगाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करवाइए अपने आसपास, ताकि हमारे टीचर भी उत्साहित हो, क्योंकि हम लोग इसका तो फीस लिए नहीं है, ये तो निःशुल्क चल रहा है, फ्री चल रहा है, ठीक है। तो टीचर को भी थोड़ा उत्साहित होना चाहिए कि बच्चे खुश हैं, ठीक है। तो बैच में ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए। चलिए इसका सही आंसर बिल्कुल सही जवाब दिया ऑप्शन नंबर सी कवित्री। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह करेंगे, फास्ट करेंगे। परिश्रमी शब्द में कौन सा विशेषण का बोध होता है? गुणवाचक है क्या, संख्यावाचक है क्या, परिमाणवाचक है क्या, या सर्वनामिक विशेषण है? तो बताना है परिश्रमी शब्द कौन सा विशेषण है।
तो देखिएगा क्या बता रहा है वो, संख्या बता रहा है क्या नहीं बता रहा है, परिमाण बता रहा है क्या नहीं, सर्वनामिक बता रहा है कि स्वयं अपने आप, आप ही आप, ऐसा वाला कुछ भी बता नहीं बता रहा है, सर्वनाम का विशेषता बता रहा है क्या नहीं बता रहा है। तो ये हो जाएगा गुण बता रहा है, गुण वो बहुत परिश्रमी है, कामचोर है उसका विपरीत, तो ऐसे ही गुण बता रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिएगा अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, वह कौन सा शब्द है जो प्राय बहुवचन में प्रयुक्त होता है? इसमें से कौन सा शब्द है जो हमेशा प्राय बहुवचन में ही होता है? देव, छात्र, एक सेकंड रुकिएगा, चलिएगा बताइएगा कौन सा इनमें से शब्द है जो बहुवचन में ही प्रयोग होता है हमेशा? देव, छात्र, नक्षत्र, प्राण। तो इसमें कौन सा शब्द है जो हमेशा बहुवचन में उपयोग होता है? चलिए जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी लाइव चैट में कमेंट कीजिए। बिल्कुल इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, प्राण। ऐसे चार पांच शब्द हैं, आपको बुक में मिला होगा, पढ़े होंगे तो, जो हमेशा बहुवचन में होते हैं, प्राण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए उपयुक्त कारक का प्रयोग कीजिए। प्रत्येक प्रश्न खाली स्थान चार संभावित उत्तर के लिए में के से डाल के देखिए। प्रत्येक प्रश्न के लिए चार संभावित उत्तर, प्रत्येक प्रश्न में चार संभावित उत्तर, प्रत्येक प्रश्न के चार संभावित उत्तर, प्रत्येक प्रश्न से चार संभावित उत्तर। क्या आएगा इसमें से, रख के देखिएगा। इस प्रकार के नया क्वेश्चन आता है नए पैटर्न में, जल्दी बताइए। ऐसा क्वेश्चन बुक में नहीं मिलते ना, मैं बार बार बोलता हूँ डेली आप लोग क्लास देखा करें। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली मैं आपको गारंटी देता हूँ इससे बहुत बेनिफिट आपको मिलेगा। हमारे बैच से भी जुड़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। लास्ट में आप देखेंगे कि आपका दिमाग बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर चुका है आंसर का। चलेगा, जिसका सही आंसर बताइएगा तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। प्रत्येक प्रश्न के चार संभावित उत्तर, ठीक है, के लिए नहीं होगा, प्रत्येक प्रश्न के, प्रत्येक प्रश्न के लिए नहीं, प्रत्येक प्रश्न के, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्न विकल्पों में से सकर्मक क्रिया का चयन कीजिए। मैं बहुत अच्छे से समझाया था आपका सकर्मक और अकर्मक। लेटना, छूटना, पिघलना, तड़पाना। चलिए बताइएगा, सकर्मक क्रिया का चयन करना है। चलिए बताइएगा, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छूटना, ठीक है। चलिए इसको और देखिएगा तो अब अच्छे समझ में आएगा ना। एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर बीस, मानव शब्द के लिए उपयुक्त भाववाचक संज्ञा बताना है आपको, ठीक है, भाववाचक संज्ञा बताना है। डेली नाइन पी एम में क्लास होगी, अब ध्यान दीजिएगा, डेली आ जाया करें, चैनल सब्सक्राइब करके रखें। तो मानव शब्द के लिए उपयुक्त भाववाचक संज्ञा का चयन कीजिएगा। मनस्वी, मानवता, मनुष्यत्व, आदमीयता, क्या है बताइएगा मानव शब्द के लिए भाववाचक संज्ञा? तो सही हो जाएगा मानव शब्द का मानवता होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, हिंदी भाषा में वे ध्वनियाँ कौन सी है जो स्वतंत्र रूप से बोली जाती है? स्वर, व्यंजन, वर्ण, अक्षर। जल्दी बताएंगे, फास्ट कमेंट करेंगे। जो स्वतंत्र रूप से बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर ए स्वर बोलते हैं, ठीक है, जो अबाध रूप से बाहर निकलती है। ये बार बार भग जा रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस पहुंच चुके हैं। हिंदी में वचन होते हैं कितने बताइएगा? एक, दो, तीन, अनगिनत। हिंदी में कितने प्रकार के वचन पढ़ते हैं? क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर करेंगे, लास्ट में बताएंगे कितना सही हुआ क्लास खत्म होने के बाद। हिंदी में कितने होते हैं वचन? तो हिंदी में वचन होते हैं ऑप्शन नंबर बी दो, स्त्रीलिंग और नहीं, एक वचन और बहुवचन, वचन पूछा है ना, एक वचन और बहुवचन। और संस्कृत में ज़्यादा होता है एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तीसरा बताइए ट्वेंटी थ्री, तेईसवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आगरा का बहुवचन क्या होगा? आगरे, आगरो, आगरे, बहुवचन नहीं होगा। तो बताना है आगरा का क्या होता है। तो आगरा एक शहर का नाम है, शहर के नाम में कोई बहुवचन नहीं होता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। जिसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता, पद कहलाता है विकारी शब्द, अविकारी शब्द, पदबंध। तो क्या कहलाता है जिसमें लिंग, वचन, क्रिया ये सब के आधार पर चेंजेस नहीं होता, तो क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर सी अविकारी शब्द कहलाता है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, जातिवाचक संज्ञा है। जातिवाचक बताना है, शैशव, लोहा, लकड़ी, पुस्तक, इनमें से कौन सा जातिवाचक है? जाति मतलब एक पूरा पर्टिकुलर जाति का बोध कराएगा, पूरे ग्रुप का। तो जातिवाचक संज्ञा के अंदर लेते हैं ऑप्शन नंबर डी पुस्तक को, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पुस्तक। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस बताएंगे, निम्नलिखित में कौन किस वाक्य में संप्रदान कारक है? तो बताना है संप्रदान कारक किसमें है। मेरा घर स्टेशन से बहुत दूर है, राम घर पर सो रहा है, राजा ने निर्धनों को कंबल दिए, निसार खेलता है। तो आपको बताना है कौन सा कारक में, मतलब कौन से वाक्य में संप्रदान है, जल्दी बताएंगे।
इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजा ने निर्धन को कंबल दिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पहुंच गए ना। वह स्वतः ही जान जाएगा में वह क्या सर्वनाम है? पुरुषवाचक, निजवाचक, संबंधवाचक, अनिश्चयवाचक। वह स्वतः ही जान जाएगा, कौन सा सर्वनाम है? इसी प्रकार क्वेश्चन पूछते हैं और आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हो, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके नॉर्मल जनरल बुक में नहीं दिए रहते हैं। सर्वनाम क्या है, सर्वनाम के बारे में दे दिया, हो गया खत्म। क्वेश्चन प्रैक्टिस करना जरूरी है, जैसे व्यापम सीजी पर सीजी टेट में शिक्षक भर्ती में आते हैं उसी अनुरूप, इसीलिए बैच ज्वाइन करने बोलते हैं ना। इस सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी निजवाचक। ठीक है, चलेगा आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तालव्य कौन सा है? तालव्य मतलब जिसको क्या बोलते हैं, गाल भी बोलते हैं, चिक्स गाल। मैं बोला था दूसरे नंबर में आएगा, पहले कंठ आएगा, ठीक, कंठ के बाद क्या आएगा, तालव्य आएगा, फिर मूर्धन्य, फिर दंत, फिर ओष्ठ। तो सेकेंड नंबर वाला पूछ रहे हैं तो बता दीजिए, पता है आपको पहले क आता है, कचप का आता है, फिर च आता है, तो सेकेंड नंबर वाला च, तो ये वाला आएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। एकदम बहुत अच्छे से आपको याद हो गया होगा। क्लास नहीं देखो, मैं बार बार बोल रहा हूँ, क्लास देख लीजिएगा, हिंदी का प्लेलिस्ट में अपलोड है। किस शब्द में ए स्वर नहीं है? वैदिक, ऐक्य, पैतृक, स्नेह, किसमें ए नहीं है बताइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जल्दी करेंगे आंसर। इसमें ए नहीं, देखिए इसमें भी एक है, वैदिक, ऐक्य, पैतृक, स्नेह में नहीं है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी स्नेह। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीस, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे। चलेगा, बताएंगे जल्दी, क्वेश्चन पढ़िए आप लोग। बहुवचन कहते हैं वे शब्द जिस रूप में बहु का बोध हो, जिस शब्द के जिस रूप से वस्तु या प्राणियों की संख्या का बोध हो, शब्द के जिस रूप में किसी जाति का बोध हो, शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं का बोध हो, उसको बहुवचन बोलते हैं। क्या बताइए जल्दी, क्वेश्चन नंबर तीस का आंसर करेंगे जल्दी। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। शब्द के जिस रूप से एक या एक से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कौन सा समूह प्रश्नवाचक सर्वनामों का है? वह, उसकी, हम, किसी, तुम, क्या, कि, जिसे, जैसा, कौन, किसे, कब। तो प्रश्नवाचक बोला है, तो पढ़ते ही साथ आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी कमेंट कीजिए आप लोग।
और ध्यान दीजिएगा आप लोग डेली जुड़ जाया करें। मैं आज लास्ट और बोल रहा हूँ, जितने लोग टॉप टेन वाले स्टूडेंट हैं उन लोग तो अपना रिजल्ट जरूर शेयर किया करें अपने स्टेटस में। मेरे को दिखना चाहिए जितने लोग टॉप टेन आते हैं उसके स्टेटस में रिजल्ट दिखना चाहिए उनका। स्क्रीनशॉट लेके शेयर कर दिया करें वीडियो का, या वीडियो का लिंक शेयर कर दिया करें, ठीक है। तो टॉप टेन वाले लोग का डेली आपके स्टेटस में दिखना चाहिए, ठीक, ताकि आप चार लोगों को आपके रिजल्ट दिखेंगे तो आप मैं उसको बनाए रखोगे कि मेरे को टॉप टेन में आना है, नीचे नहीं जाना है करके, ठीक है। चलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कौन किसे कब। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, थर्टी टू क्वेश्चन लिया था मैं आज का, बाकी बैच में कवर कराएंगे। और जहां एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी क्रिया पूर्ण हो जाती है। देखिए इसी प्रकार क्वेश्चन आता है, अब आप लोग का हालत खराब हो जाता है क्योंकि बुक में ऐसे क्वेश्चन नहीं दिए रहते और बोलते हो नया क्वेश्चन आता है कहीं से भी आ जाता है। तो आप लोग प्रैक्टिस कीजिए ना, हम कराएंगे आपको प्रैक्टिस हर प्रकार के। जहाँ एक, जहाँ एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी क्रिया के होने का बोध हो, जैसे दिनेश पढ़कर सोया, पढ़ा फिर सो गया तुरंत। यहाँ पहली क्रिया को क्या कहते हैं, मैं आपको समझाया था, थ्योरी में पढ़ा चुका हूँ। तत्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्णकालिक क्रिया, क्रियार्थक क्रिया। चलिए बताइए, जल्दी से बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो मैं आपको इसको बहुत अच्छे से परीक्षा पढ़ाया था कि ये पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं, जिसमें एक क्रिया तुरंत पूरा हुआ रहता है, दूसरा क्रिया स्टार्ट हो जाता है। दिनेश पढ़कर सोया, पहले पढ़ा फिर सोया, तो ये वाला पहले वाला जो क्रिया है पढ़ना, ये कहलाएगा पूर्वकालिक क्रिया, ठीक है। तो थर्टी थ्रू को थर्टी टू क्वेश्चन आज लिए थे, तो बताएंगे, नीचे कमेंट करेंगे, उसके बाद ही आप जाएंगे। नीचे कमेंट करेंगे, अपना नाम लिखेंगे, थर्टी टू में कितने आपके सही हुए। सभी लोग को मैं बोल रहा हूँ, जितने लोग चालीस पचास लोग अभी देख रहे हैं, सबके सब कमेंट करके ही जाइएगा, बिना कमेंट करे मत जाइएगा। नेक्स्ट क्लास हम लोग उसी बेस पे लाते हैं कि आप लोगों ने कितना सही किया, कैसे किया, क्या आपकी स्थिति परिस्थिति है, उस अनुसार हम लोग कोशिश करते हैं कि थ्योरी कराना है कि और क्वेश्चन प्रैक्टिस कराना है, ठीक है। और जिन लोग भी अभी तक नहीं जुड़े, मैं बार बार बोलता हूँ कि बार बार पछतावे से बेहतर इस बार जी जान लगा के तैयारी कर लीजिए। केवल एक बार फीस देना है आपको, जब तक पेपर नहीं होगा तब तक के लिए, ठीक है। तो ये हमारा नंबर है, कॉल करके मेरे से भी बात कर सकते हो, पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ, या डायरेक्ट व्हाट्सएप में डेमो ले लीजिए, टेस्ट दिला के देख लीजिए और तुरंत रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। जितने लोग भी स्टेटस में भी देखते हैं वीडियो को, आप लोग, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप यूट्यूब से बुक से पढ़ के नहीं होता, जब तक एक सिस्टमेटिक ढंग से पर्टिकुलर हर दिन एक एक स्टेप बाय स्टेप आप नहीं चढ़ोगे तब तक आप मंजिल तक नहीं पहुँचोगे, ठीक है। तो चलिए इसको शेयर कर दीजिए सभी स्टेटस में जाते हुए और नीचे कमेंट करके जाइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best. और जो भी टेस्ट है अगला टारगेट आपके बैच में भी डाल दिया जाएगा, उसके फिर अनुसार कल तैयारी कीजिएगा।